नमस्का दोस्तों जश्रा आज जब ये मेरा वीडियो यूट्यूब पे अपलोड हो रहा होगा और आप देख रहे होंगे उस वक्त राज सभा में सिटिजन्सिप अमेंड्मेंट बिल को ले करके वोटिंग चल रहा हो आपने कल देख लिया होगा एंडी टीवी में कि कैसे लोगों ने बता दिया है कि सोनिया मैडम ने शिवसेना को डराया है हम सत्ता खीच लेगे याद रखियेगा उन लोगों को भी जो सत्ता के वज़े से इस वोटिंग में इस बिल के खिलाफ जाएंगे जो हिंदुओं के खिलाफ वोटिंग करेंगे ये बात याद रखियेगा कि 2012 में एक बिल लेके आई थी हिंसा विरोधी बिल जो मैजोरिटी को टारगेट करते हुए पूरी बिल बनी थी ये रहे स्क्रीन शॉट आप याद कर लिजिएगा वो 2012 का UPA का बिल था क्या वो हिंदु विरोधी बिल नहीं था बिलकुल था देश में इक लौता ऐसा काम हुआ था जो एक कमिनिटी के विरोध में था लेकिन हिंदुस्तान में रहने वाले मुस्लिमों के प्रति मुझे कोई बताएगा कि ये citizenship amendment बिल कैसे विरोधी है क्यों वि है अगर आपने कुछ पढ़ लिया हो तो मुझे दिखा दें फिर ऐसा ये वेवहार एक वामपंथी selective धंक से क्यों कर रहे हैं पहले आर्फा खानम को भी सुन लेते हैं क्योंकि ऐसे सेकुलरों का सुनना भी जरूरी होता है क्योंकि हम जवाब किन को दें इनी को जवाब द अक्सर हमने देखा होगा कि आबादी को लेकर आबादी पॉपिलेशन एक्सप्लोजन को लेकर अक्सर संग और भाचपा के लोग राजनीती करते हैं लेकिन अगर भारत की आबादी इतनी ज्यादा है और वाकि इस बात की चिंता है तो क्यूं इस आबादी को और बढ़ान की फिराक में लगी हुई है भाजबा जो भारत का समयधान है दरसल वो रेफियूजीस को भी जितना अपने नागरिकों को कहता है इतना ही वो जो बाहर से आईवे शरनाती है उनके लिए भी जो राइट टू इक्वालिटी है इन्हीं समानता का जो अधिकार है वो आर्टिकल चौधा में भारत के समयधान में मौझूद है राइट टू लिबर्टी भी दरसल जो नागरिक नहीं है भारत के जो शरनाती है उनको भी मिलता है आर्टिकल 51 के तहद तो क्या ये वाकी भारत का जो ये इरादा है इन लोगों को वापस भेजने का रोते बिलकते बच्चे म असूम वो लोग जिनके लिए शायद धुन्या में कहीं और जाने के लिए जगा नहीं है जिनको कहा जाता है नौ वेर्स पीपल नोबडी इस पीपल ओकी कहीं के नहीं है क्या उनको वापस भेजने के मदे नजर क्या भारत जो अंतराश्ट्य वानून है या जो अपना उनके आप पूरी तरह से सेकुलर बन जाएंगे और यह सेकुलर फिर शिवसेना बनेगी आप सिवसेनिक के तरह सेकुलर मत बनिये अंत में आप सनातन धर्म के लिए ही हानिकारक साबित होंगे इसलिए अपने आपको बचाएं और पाउस मोड में खुद को डाले रुके और सोचे इन सिंव किसकों के लिए जो इस देश में मैनोर्टी है जो पाकिस्तान में मैनोर्टी और बंगलादेश में अपारसी हिंद। लेकिन क्या इन तीन देशों में मुस्लिम माहिनोर्टी में है सातवी सदी में ये हमारे देश में आए रहे हम पे राज किया और जब इनको लगा कि इनका राज पार्ट चला जाएगा तो इन्होंने दो देश बना लिए बंगलादेश यानि पूर्वी पाकिस्तान और पश्च्मी पाकिस्तान बन गया बंगलादेश 1971 में बना ये सातवी सदी में हमारे देश में आए हम पे राज किया और जब इनको लगा कि 1947 में बटवारे के बाद एक यहां पे डेमोक्रेटिक सथान होगी यानि इनका राजपाट चला जाएगा तो इन्होंने पूर्वी पाकिस्तान और पश्च्मी पाकिस्तान बना लिया यानि चाहे आप बलुचिस्तान की बात करें या धाका की बात करें या फिर कहीं और यह पूरे के पूरे के मूल निवावसी जो है सिख थे हिंदू थे या वहां के रहने वाले अभी जो इसाई है यानि आप आए हब बेराज किया हमारे देश के टुकड़े टुकड़े करें अब 1947 के बाद पहली बार कोई सरकार आई है जो इस बात को रिकावनाईस कर रही है कि उस वक्त जो लोग प्रताडित हुए और आज भी लगातार प्रताडित हो रहे हैं अपमानित हो रहे हैं उनको कौन देश शरण देगा हिंदूस्तान के अलावे आखिर उन हिंदूओं के प्रती हमारी जिम्मेदारी कैसे न हो क्यों न हो मैं ये बात रविश कुमार से भी पूछता हूँ और आरफा खानम शेरवानी से अभिशार सर्मा से पूछने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि जब ब्राम्भन पत्भरस्ट हो जाए अनैतिक हो ये वो विशले वामपंथी लोग हैं जो आपको डस लेते हैं और आपको पता नहीं चलता ये आस्तीन के साफ हैं हिंदूओं के इनका पहिशकार हिंदूओं को अपने समाज से कर देना चाहिए इन विशले वामपंथियों को जवाब दिया अद्दान सामेजी ने उन्होंने बताया कि वो एक पाकिस्तानी थे कैसे हिंदूस्तानी बने वो मुस्लिम थे उनके ग्रैंड फादर हिंदूस्तानी थे वो भी हिंदूस्तानी कैसे हुए ये सारी बाते उन्होंने बताई उन इटिजन्सिक अमेंडमेंट्मेंट बिल कैसे है विरोधियों के नहीं है ना आप नहीं बता सकते फिर यह कहां से बात उठाई जाली यह क्यों उठाई जाली क्या इंटेंशनल है बिलकुल है तो क्या ऐसे लोग जो अपने आपको निश्पक्ष पत्रकार कहते हैं जिनको खुद दंगा पिडितों का पैसा डखार गयी और दारूपी गयी ओक वह यह वर्ट देती ऑको मैकसे से अवर्ट के बाद गौरी लंके से वर्ड अच्छा पत्रकारिता के लिए वर्ड मिलता है गौरी लंके से वर्ड जो जंद्दात इसाई थी और हिंदू विरोधी थी अगलति से निकल जाता है, मेरा क्रोध ये मैंने अपने आपको कंट्रोल करने की कोशिश किया, सिमिद किया, मगर क्या ये बात रवीष कुमार बताएंगे, क्या अाखिर उन्होंने ये वर्ड क्यों लिया, और सुतिस्ता सितल वाड से क्यों लिया, नहीं बताएंगे, हां हा का स्वार्थ है बड़े भाईया जो खुद बलातकार के आरोप में आरोप ही बोलूँगा क्योंकि ये भी आरोप ही लगाते हैं सबूत इनके पास भी नहीं होता है ना यानि आपके बड़े भाईया जो करें वो सब ठीक है कब तक चले गई क्या कोई इस देश में मेरे इंडमेंट बिल को लेकर के राज्य सभा में वोटिंग हो रही होगी तो मेरी नजरें उन लोगों पे होंगी जो इस बिल के खिलाफ वोटिंग करेंगे और मैं ये आज रवीश कुमार के अंदाज में परण लेता हूं उन लोगों का जीवन भाईशकार करूंगा उनके ख पूचिएगा कि क्यों एक ऐसा कानून जो मस जो सताय हुए पीडित शोशित लोग हैं पाकिस्तान में पंगलादेश में उनको न्याय क्यों नहीं मिलना चाहिए क्या वो हिंदू नहीं है क्या आपका खौल सिर्फ प्रियंका रेड़ी के लिए खौलता है या आसिफा के ल सेलेक्टिव विचारधारा आप पाले हुए हैं तो आपका और उस बृत आदमी में कोई फर्क नहीं है आप मानसीक रूप से मर चुके हैं समवेदनाय जिनकी मर गई हैं वो जी के भी क्या करें यह सवाल अपने आप से पूछिए कि क्या यह नया भारत नहीं है जो बंगल विस्थापित हैं अपने देश में ही इधर उधर भूम रहें उनके पास ना कोई वोटिंग राइट है ना ठिकाना आखिर हो बीदो कैसे उनकी जमीने लूट ली गई हडप लिया गया उनकी बेटियों के उनके बहूं के बलातकार मगर लंबी खामोशी लंबे वक्त तक जब हम जैसे नेशनलिस्ट यूट्यूबर्स ने हर जगा इस सवाल को उठाना सुरू किया तो अब बात भी होने लगी है कम से कम मगर उनी के घरों पे कबजा कर लिया जो बाहर से आया रोहंगिया और रोहंगिया को ले करके आपका मातम बताता है कि आप कितने बायस्ट हैं आखिर रोहंगिया आपके कौन है क्या वो आपके जीजा है आपके मौसा है आपके फूफा है आखिर वो कौन है और अगर आप जबरन 14 साल, 13 साल, 12 साल में शादियां हो रही है और उनका धर्म परिवर्तन हो रहा है क्या उनके लिए आपका खून नहीं खौलता और नहीं खौलता तो क्यों नहीं खौलता ये सवाल अपने आप में आप पूछिएगा जवाब मिल जाये तो अभिशेक दिवारी के कॉमें बॉक्स में दे दिएगा जैश्राम का नारा एंडी टीवी पे नहीं लगता है वहाँ पे शायद बैन होगा मेरे चैनल पे जैश्राम का नारा आप लगाएं जैश्राम